Hello and welcome to Magnet Brains Hindi. मैं हूं आपका दोस्त और आपका होस्ट अनिल पाटीदार। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि कक्षा आठवीं का सामाजिक विज्ञान हमने शुरू किया है और यूपी बोर्ड के अंतर्गत इतिहास जो है बड़ा इंटरेस्टिंग विषय है और इतिहास के इस विषय में हम लोग चर्चा कर रहे थे हमारे अध्याय नंबर चार के बारे में और अध्याय नंबर चार का नाम है भारत में कंपनी राज्य का प्रभाव। भारत में कंपनी राज्य के प्रभाव, ये चैप्टर से पहले हमने सिमिलर चैप्टर पढ़ा था, चैप्टर नंबर थ्री, भारत में कंपनी राज्य का विस्तार, जहां पर हमने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने कैसे युद्ध लड़ लड़ के पूरे देश पर राज किया था। और अब हम लोग पढ़ रहे हैं भारत में कंपनी राज्य के प्रभाव की बात कर रहे हैं। मतलब मतलब साफ है कि जो नीतियां अंग्रेजों ने बनाई थी, जो कानून अंग्रेज लेकर के आ रहे थे, उससे भारतीयों के जीवन पर, भारतीयों की जीवन शैली पर, शिक्षा पर, समाज पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है, बस हमें वही समझना था। और इसी दौरान आज के इस लेक्चर का हम लोग कंप्लीट चैप्टर रिवीजन करने वाले हैं। तो हमारा जो टॉपिक है वो सारे हमने कंप्लीट कर लिए है। तो आज बारी आती है हमारा फुल चैप्टर रिवीजन करने वाले हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं बिना समय को गंवाए। लेकिन सबसे पहले मैं खास बात बताना चाहता हूं कि Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको सभी प्रकार के वीडियो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करता है। आप चाहे तो हमारे इन वीडियो को हमारे YouTube channel Magnet Brains Hindi पे जाके देख सकते हैं। आप चाहे तो इन वीडियो को हमारे वेबसाइट magnet brains dot com पर जाकर देख सकते हैं। आप चाहे तो अपने मोबाइल फोन में गूगल प्ले स्टोर से हमारा ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। हर जगह आपको Magnet Brains हमेशा फ्री ही दिखाई देगा। आइए शुरुआत करते हैं सेशन की। सबसे पहले बात करते हैं दोहरे शासन की। बंगाल में दोहरे शासन की व्यवस्था, ये दोहरा शासन, ड्यूअल गवर्नमेंट सिस्टम क्या है? इसका मतलब साफ है कि बंगाल में वो समय आया जब एक नहीं जबकि दो दो लोग शासन करते थे, एक तो राजा, दूसरे अंग्रेज। क्या हुआ होगा ऐसा? मैं आपको बता दूं कि भारत में अंग्रेजों ने शासन की शुरुआत करना शुरू की थी प्लासी के युद्ध सन सत्रह सौ सत्तावन से। यह अंग्रेजों का कार्यकाल है दोस्तों, सत्रह सौ सत्तावन से शुरू की थी और सत्रह सौ सत्तावन से लेकर के 100 साल गिन लो, ये 1757 से लेकर के 1787, 18, क्षमा करें मैं इसको सही लिख देता हूं, 1757 प्लासी के युद्ध से अठारह सौ सत्तावन के युद्ध तक ये 100 सालों का इतिहास रहा है अंग्रेज ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का। अंग्रेजों ने भारत के विशाल साम्राज्य पर कब्जा जमाने के लिए, कब्जा जमाने के बाद शासन चलाने के तरीके निकाले। तो कैसे कैसे कब्जा जमाया और कैसे कैसे शासन किया जाए, क्योंकि हम व्यापार से संतुष्ट नहीं है, हमें शासन भी करना है, क्योंकि अंग्रेजों को पता था कि अगर ये शासन व्यापार के साथ साथ शासन की बागडोर हाथ में आ गई ना, तो हम जो चीज चाहे वो खरीद सकते हैं, जितने दाम में चाहे बेच सकते हैं और कोई टैक्स देने की जरूरत नहीं, क्योंकि यहाँ के आका कौन है, हम हैं, अंग्रेज हैं। ये उनकी चाह थी। प्लासी के युद्ध यानी सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी से लेकर के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम यानी अठारह सौ सत्तावन की सौ वर्षों की लंबी अवधि के दौरान भारत, भारत पर अंग्रेजों की पकड़, भारत ने अंग-, भारत पर अंग्रेजों ने अपनी पकड़ को बनाए रखा। सौ सालों तक दोस्तों अपनी पकड़ को यहाँ से हिलने नहीं दिया और इतना मजबूती से उन्होंने शासन किया कि हमें मजबूर होकर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति करना पड़ी। अंग्रेजी शासन का प्रशासनिक ढांचा इन्हीं सभी उद्देश्यों की पूर्ति के लिए बनाया गया था। किन उद्देश्यों की पूर्ति के लिए? भारत पर प्रशासन करने के लिए, भारत में व्यापार करने के लिए। तो व्यापारिक और प्रशासनिक यानी अपने साम्राज्यवादी उद्देश्यों की पूर्ति के लिए प्रशासनिक ढांचा बनाया गया था। सबसे अधिक जोर वो कानून और व्यवस्था को बनाए रखने के लिए देते थे, क्योंकि उन, क्योंकि उनको पता था कि जैसे ही कानून व्यवस्था भंग हो जाएगी, पुलिस और आर्मी का पावर कम हुआ, कमजोर हुए, ये भारतीय लोग कभी भी हम पर आक्रमण कर सकते थे। ये अंग्रेज का सोचना था। तो कभी भी भारतीय उन पर आक्रमण कर सकते थे एकजुट कर होकर। बंगाल पर नियंत्रण होने के बाद लॉर्ड क्लाइव ने बंगाल में दोहरे शासन व्यवस्था को प्रारंभ किया। यह दोहरा शासन व्यवस्था आखिर था क्या? दोहरा मतलब तो दो होता है और शासन व्यवस्था मतलब शासन करने की व्यवस्था। सीधी सी बात है, बंगाल में जब प्लासी का युद्ध क्लाइव ने जीता सन सत्रह सौ सत्तावन में, प्लासी का युद्ध हारने के बाद सिराजुद्दौला की तो मौत हो गई, तो उनको मार दिया गया था। मीर जाफर जो है बंगाल का नवाब बना, लेकिन वो एक कठपुतली शासक था। उसने ये बोला था कि भाई जो अंग्रेज बोलेंगे वो करना पड़ेगा, क्योंकि अंग्रेजों ने उसको बनाया था। अंग्रेजों ने क्या बोला कि अब बंगाल पर दोहरा शासन चलेगा। कैसा शासन? दोहरा शासन। और ये दोहरा शासन में क्या होगा? इसमें यह होगा कि राजस्व वसूली का अधिकार हमें रहेगा, अंग्रेजों को होगा, लेकिन व्यवस्था, कानून व्यवस्था का काम, विकास करने का काम ये राजा के अंदर होगा, राजा की जिम्मेदारी होगी। इसका मतलब अंग्रेजों के पास अधिकार तो बहुत थे लेकिन दायित्व नहीं थे, और राजा के पास में दायित्व ही दायित्व थे लेकिन अधिकार नहीं थे। तो राजा विवश हो गया था, इसी वजह से जनता उसके विरोध चली गई थी कि राजा किस तरह का राजा है जो इनकी बात सुन रहा है, विदेश से आए लोगों की बात सुन रहा है। शायद यही कारण था कि मीर जाफर ने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया था और मीर जाफर को हटा दिया उनने। इस व्यवस्था में कंपनी के पास राजस्व वसूली का कार्य था और नवाब के पास राज्य की कानून व्यवस्था तथा राज्य के विकास कार्यों की जिम्मेदारी थी। यानी ये मीर जाफर, मीर कासिम जो आए ना, इन लोगों को बोला कि आप तो खाली कानून व्यवस्था देखो और विकास काम सुलझा सुलझाओ, जो पैसा वसूलना है राजस्व वो अंग्रेज सरकार वसूल लेगी। और कंपनी के पास अधिकार तो थे लेकिन दायित्व नहीं था, लेकिन नवाब के पास दायित्व तो ढेर थे लेकिन अधिकार एक नहीं था। तो सीधी सी बात है, कंपनी ने अपना मुनाफा देखा, प्लासी के युद्ध के बाद कंपनी को इतना मुनाफा हुआ, कंपनी के लोगों को ज़्यादा मुनाफा हुआ, क्योंकि कंपनी तो घाटे में चल रही थी। अंग्रेजों ने कंपनी को घाटे में ला दिया था, वो भी मैं बात करूंगा घाटे की बात। लेकिन इतना ज़्यादा राजस्व वसूला गया जिसको विकास कार्य में लगाए नहीं गया, खेती में लगाए नहीं गया, राहत कार्य में लगाया नहीं गया, सारा पैसा अंग्रेजों ने खुद जब्त कर लिया। इसी वजह से बंगाल में एक का एक अर्थव्यवस्था संकट पैदा हो गया। बंगाल की अर्थव्यवस्था एक गहरे संकट में फंसती जा रही थी, क्योंकि सारा राजस्व वसूली ले गए थे, किसान गांव छोड़ रहे थे, कारीगर गांव छोड़ रहे थे, बंगाल कारीगर गांव छोड़कर भाग रहे थे क्योंकि उन्हें बहुत कम दाम पर अपने बनाए हुई चीज़ें बेचना पड़ रही थी, उसमें उनका मुनाफा तो ठीक नहीं निकल रहा था, लागत भी नहीं निकल रही थी, तो वो परेशान हो गए थे, इसलिए वो इस अंग्रेजों के शासन से भागना चाहते थे। किसान अपना लगान नहीं वसूल कर रहे थे, कर पा रहे थे, लगान नहीं चुका पा रहे थे, क्योंकि भाई इधर तो सूखा पड़ रहा है, आप कैसे खेती करोगे, पॉसिबल ही नहीं, पैसा ही नहीं किसान के पास। एक बैल से खेती कर रहे थे, दूसरी ओर बैल के रूप में इंसान काम कर रहा था, ये तक हालात बंगाल में हुई हैं। और कहीं कहीं तो दोनों ही दोनों के दोनों जो है जो है हल को खुद इंसान जो है चला रहा था। तो इतनी हालात खराब देश की हो गई थी, उसमें अंग्रेजों ने सारा पैसा भी वसूल लिया था। ऊपर से प्रकृति की मार देखो, अकाल पड़ गया, भयंकर अकाल पड़ता गया और खेती चौपट हो गई। किसान भी लगातार पलायन करके दूसरे राज्यों में जाना शुरू हो गए। 1770 में बंगाल में आज तक इतिहास का सबसे बड़ा अकाल पड़ा, जिसमें एक करोड़ लोगों की जान चली गई और अकाल में लगभग एक तिहाई जनसंख्या वहां की आबादी समाप्त सी हो गई, बिल्कुल समाप्ति हो गई। कंपनी के इस कार्यों के बारे में ब्रिटेन में पता चला तो ब्रिटेन में बहुत सारे ब्रिटेन वासियों ने इन भ्रष्टाचारी अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई करने की बात की, कहा कि इनके खिलाफ यहाँ पर केस किया जाए और साथ ही साथ जो भी अधिकारी नए भेजे जाए इंग्लैंड से उनके लिए प्रॉपर एग्जाम एग्जाम लिए जाए, ऐसे फालतू किसी व्यक्ति को ना भेजे जो वहां पर जाकर अत्याचार कर रहा है, भ्रष्टाचार फैला रहा है। कंपनी को बहुत नुकसान पहुंचा इन लोगों ने। वहां के जो ब्रिटेन अधिकारी यहाँ आए थे, रॉबर्ट क्लाइव हो या कोई भी, इन लोगों ने केवल अपना जेब भरा है, कंपनी को नुकसान में कर दिया था। यहाँ तक कि कंपनी को 10 लाख डॉलर का पाउंड का, क्षमा करें, 10 लाख पाउंड स्टर्लिंग जो विदेशी मुद्रा है इंग्लैंड की, वो लोन चुकाना पड़ा उन लोगों को, इतना, इतना लोन उनको देना पड़ा इंडिया को, वापस इंडिया में भेजना पड़ा। तो ये हुआ था कि कंपनी के अधिकारी अधिकारियों के भ्रष्टाचार को देखकर ब्रिटेन वासी मांग करने लगे कि कंपनी के अधिकारियों की नियुक्ति योग्यता के आधार पर की जाए, ऐसे किसी को रेफरेंस से मत भेजो। इन भ्रष्ट अधिकारियों के कारण ही कंपनी घाटे में जा रही थी और ऐसी स्थिति आ गई थी कि ब्रिटिश सरकार से 10 लाख पाउंड का ऋण की मांग की गई कि ऋण दे दो, हम घाटे में चल रहे हैं, जबकि पूरे बंगाल को लूट खा गए, लेकिन ये घाटे में चल रहे हैं क्योंकि अधिकारी पॉजिटिव में थे, कंपनी घाटे में थी।
अब बारी आती है कंपनी के इन्हीं भ्रष्टाचार के तौर तरीकों को कंट्रोल करने की। तो ब्रिटिश सरकार ने एक विचार आया उनके अंदर, विचार यह है कि देखो यार ये लोग कुछ भी कर रहे हैं, समझ नहीं आ रहा है। बंगाल में ये है, बिहार, मद्रास में है, बंगाल में, मद्रास में, बम्बई में तीन प्रेसिडेंसियां चल रही है, गवर्नर वहां पर मौजूद है, लोग कर क्या रहे हैं। तो इनकी गतिविधियों को नियंत्रित करने के लिए एक चार्टर एक्ट की श्रृंखला आना शुरू हुई थी यहाँ से। तो पहली बार 1773 में इनकी गतिविधियों को नियंत्रित करने के लिए पहला चार्टर भारत में आया 1773 में, जिसका नाम था रेगुलेटिंग एक्ट। रेगुलेटिंग एक्ट 1773 पहली बार भारत में आया और इसमें कंपनी की गतिविधियों को नियंत्रित और निर्देशित करने के लिए लाया गया था 1773 में। क्या निर्देशित करना था? निर्देशित यह करना था कि भाई तीन प्रेसिडेंसियां हैं, तीनों का आप लेखा जोखा भेजो। इन्होंने क्या किया, बड़ा दिमाग लगाया अंग्रेजों ने, बड़ा दिमाग क्या लगाया, इन्होंने क्या कर लिया कि जो तीन प्रेसिडेंसियां थी इनका एकीकरण कर दिया, केंद्रीकरण कर दिया, चाहे वो बंगाल की हो, मद्रास की हो, चाहे वो बंबई की हो, तीनों प्रेसिडेंसियों को एक जगह केंद्रित कर दिया बंगाल में। सारा पावर क्या कर दिया, बंगाल में कर दिया। इन्होंने क्या बोला कि जो मद्रास का गवर्नर होगा, जो बंबई का गवर्नर होगा, ये दोनों के दोनों गवर्नर जनरल की जो भी पावर होगी वो सब बंगाल के गवर्नर जनरल के अंडर, अंडर होगी। क्यों? क्योंकि बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल बनाया गया और उसी के अंडर में बंगाल, बंबई और मद्रास दोनों कर दिए गए। अब पूरे भारत का एक ही आदमी था जो भारत पर राज करता था, उसका नाम था गवर्नर जनरल। और ब्रिटेन से चार लोग भेजे गए जो गवर्नर जनरल की काउंसिल में थे, परिषद में, कार्यकारी परिषद मान लो, जिसको हम लोग बोलते थे कि इसका सहायता करने के लिए। अब चारों लोग किसके थे? ब्रिटेन सरकार के ईमानदार लोग भेजे गए। तो जो भी काम गवर्नर जनरल करता वो उसको बताना पड़ती, वो लिखित में भेज देते। पूरे भारत पर कंट्रोल करने का एक तरीका था जिसे बोलते हैं केंद्रीकरण की शुरुआत हुई थी, क्योंकि पूरे भारत में अंग्रेजों का राज 1773 में नहीं था। तो और भी काम हुए। वे कंपनी के राजनीतिक, व्यापारिक, सैनिक, असैनिक और राजस्व संबंधी सभी तथ्य ब्रिटिश संसद के सामने रखने को कहा। मतलब उनने बोला कि अब जो जितने भी कामकाज भारत में हो रहे हैं, चाहे व्यापार हो चाहे व्यवसाय हो, कोई भी हो, आप सारे काम की रिपोर्ट हमारे ब्रिटिश, ब्रिटिश, ब्रिटेन के संसद में पेश करवाएं। अच्छी बात है, अगर ब्रिटिश संसद में ये सारी चीज़ पेश होगी तो उस पर सवाल जवाब उठेंगे, सवाल जवाब उठेंगे तो गवर्नर जनरल को वहां पर आंसर्स देने पड़ेंगे। और फिर उन्होंने बोला कि कंपनी के अधिकारी अतिरिक्त धन न कमाएं, क्योंकि अगर वो कमाएंगे भी तो जब भी वो इंग्लैंड वापस लौटेंगे तो उनसे उनका संपत्ति का ब्यौरा लिया जाएगा, इनकम टैक्स डिक्लेरेशन किया जाएगा, जो टैक्स सॉरी इनकम डिक्लेरेशन किया जाएगा। अगर आपकी इनकम आपकी आय से ज़्यादा निकली तो आपके खिलाफ इम्पीचमेंट कहा जाएगा, किया जाएगा। यही तो हुआ था रॉबर्ट क्लाइव के साथ, और क्लाइव को भी इम्पीचमेंट का सामना करना पड़ा क्योंकि उसकी आय से ज़्यादा कई गुना इनकम ज़्यादा थी। उसने क्लियर माना ठीक है मैं क्या करता, मेरी हालात ऐसे थे कि उस समय पूरा बंगाल में मैं हीरे जवाहरात के एक ढेर पे बैठा हुआ था, उसमें से थोड़ा सा ले भी लिया तो क्या है, तो इसलिए बाद में उन्होंने आत्महत्या कर ली थी।
इस एक्ट के अंतर्गत बंगाल के गवर्नर को कंपनी के संपूर्ण भारतीय क्षेत्र का गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया। और भारतीय क्षेत्र क्या था? मद्रास, बंबई और बंगाल, तीन ही तो उसके पास प्रेसिडेंसी थी। उसकी मदद के लिए चार सदस्य भी भेजे गए। अब सारा मेन काम कौन था? गवर्नर जनरल के पास था। गवर्नर जनरल बना दिया गया था और बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन बना था? वो था वॉरेन हेस्टिंग। कौन था दोस्तों? वॉरेन हेस्टिंग्स जो था वो पहला गवर्नर था। न्याय व्यवस्था को उन्होंने पुनर्गठित करने का प्रयास किया क्योंकि भारत में 1773 से पहले कोई खासी न्याय व्यवस्था नहीं थी। हमारी परंपरागत न्यायिक व्यवस्था थी जिसमें जादू टोना वाला सिस्टम चलता था और शास्त्रों के आधार पर किसी को न्याय मिलता था, जो शरीयत के हिसाब से न्याय मिलता था, मतलब धार्मिक कानूनों के हिसाब से था। और अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग गांव में सेम का सेम क्राइम की अलग-अलग सजा भी थी। यूनिफॉर्म कुछ था ही नहीं, समानता नहीं थी कानून में। उस समानता को लाने के लिए सन 1774 में पहली बार भारत में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई। इसी वजह से सुप्रीम कोर्ट बनाई गई थी, ये सुप्रीम कोर्ट, ये ध्यान रखना, ये भी रेगुलेटिंग एक्ट में आता है। और सुप्रीम कोर्ट के जो पहले जज थे, पहले मुख्य न्यायाधीश थे, उनका नाम था सर एलिजा, सर एलिजा एम्पे इनका नाम था। Sir Elijah Impey supreme court के पहले जज का नाम था, ये भी ध्यान रखना आप, सर एलिजा एम्पे। बात समझ में आ गई यहाँ तक? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो अब बात करते हैं 1773, तो समझ में आ गया। बात करते हैं हमारे दूसरे एक्ट की। देखिए पहले मैंने आपको बता दिया कि हर 20 साल में ये एक्ट आएगा, क्योंकि हर 20 साल का ही पावर था इनको। 20 सालों तक कंपनी भारत में रहेगी, शासन करेगी, व्यापार करेगी, ये चार्टर एक्ट में लिखा था। तो 1773 के बाद अगला चार्टर एक्ट कब आना चाहिए था? सत्रह सौ तिरानवे में। 1773 में पहला चार्टर आ गया तो अगले 20 साल की अनुमति मिल गई, मतलब सत्रह सौ तिरानवे में आना चाहिए। लेकिन सत्रह सौ चौरासी में एक दूसरा एक्ट आ गया। ये एक्ट वो चार्टर श्रृंखला से मत जोड़ के देखिएगा इसको, इसको देखिएगा कि जो रेगुलेटिंग एक्ट में कमियां रह गई थी उन कमियों को दूर करने के लिए खुद Pitt's younger the younger, Pitt's the younger जो उस समय प्रधानमंत्री थे, ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर थे, उनके नाम से आया था पिट्स इंडिया एक्ट 1784। ये लागू किया गया ब्रिटिश संसद में सत्रह सौ चौरासी में और इसका नाम ही रखा गया पिट्स इंडिया एक्ट। और इसमें क्या किया गया, ब्रिटेन ने एक नियंत्रण परिषद, बोर्ड ऑफ कंट्रोल की स्थापना की। एक्चुअल में इनको क्या लगा, इनने बोला कि हमारी जो कंपनी है, कंपनी के पास दो दो काम थे। कौन कौन से काम थे? एक काम था इनके पास व्यापार का काम, इन्होंने बोला व्यापार भी करती है कंपनी। दूसरा काम कंपनी प्रशासन भी करती, जैसा कि हमने सुना था अभी, भाई अब तो कंपनी जो है प्रशासन करने लगी थी, तो प्रशासन भी कर रही है भाई, व्यापार भी कर रही है, अच्छी बात है। तो दो बोर्ड बनाए गए, एक तो था court of director, court of डायरेक्टर, जो ऑलरेडी व्यापार का काम कर रहा था। एक था बोर्ड ऑफ़ कंट्रोल जो कि प्रशासन के काम कर रहा था, बोर्ड ऑफ़ कंट्रोल। तो बोर्ड ऑफ़ कंट्रोल जो था ये प्रशासन का काम देखने के लिए बनाया गया और कोर्ट ऑफ़ डायरेक्टर व्यापार के लिए। मतलब दो दो अलग अलग विंग बनाए गए, अलग अलग शाखा है। कंपनी के काम को बांट दिया गया अलग अलग शाखाओं में। पिट्स इंडिया एक्ट ने बोला कि यार ये जो हो रहा था वो इसलिए हो रहा था, भ्रष्टाचार इसलिए फैल रहा था क्योंकि एक एक आदमी को दो दो काम दोगे तो सारा काम ले जाएगा वो, तो इनको बांट दो। और ये भी बोला गया कोई भी व्यक्ति अपना प्राइवेट काम नहीं कर सकता, प्राइवेट बिजनेस चलाने पर बैन लगा दिया गया। इसीलिए पिट्स इंडिया एक्ट को उसको अच्छा उसको सुधार के लिए सुधारने के लिए लाया गया था। 1770 एक्ट में जो 73 एक्ट में जो कमियां थी उसको सुधारने के लिए इसको लाया गया था। इस परिषद को भारत में सैनिक असैनिक राजस्व संबंधी मामलों का एकाधिकार दिया गया। किसको? बोर्ड ऑफ़ कंट्रोल को। मतलब प्रशासनिक प्रशासनिक जो भी काम थे वो सब कौन देखेगा अब? वो देखेगा बोर्ड ऑफ़ कंट्रोल। और व्यापारिक काम के लिए ऑलरेडी बनी हुई थी, व्यावसायिक मामलों के लिए कंपनी की स्थिति यथावत थी। वो कौन था? कोर्ट ऑफ़ डायरेक्टर। ये कोर्ट ऑफ़ डायरेक्टर कौन थे? वो जो चार लोग शुरुआत में आए थे ना, गवर्नर जनरल की कार्यकारी परिषद, जो उनके काम के काम, जो उनको सहायता दे रही थी, वो ही चार को बोलते थे। तो बंगाल के गवर्नर जनरल को, जैसा कि हमने 1773 के एक्ट में देखा कि दो गवर्नर थे, governor of Bombay Mumbai, governor of Madras Chennai. ये सब रेगुलेटिंग एक्ट के तहत चेन्नई, मद्रास, बम्बई बम्बई की प्रेसिडेंसियों को गवर्नर जनरल के अधीन कर दिया गया। ये ध्यान रखना एक काम की चीज थी जो मैं आपको बता चुका हूं। अब बात आती है अगले एक्ट में। अगला एक्ट कौन सा है? चार्टर एक्ट 1793, सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर एक्ट। सत्रह सौ तिरानवे में ऐसा क्या हुआ, इस चार्टर एक्ट में क्या हुआ होगा? सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर एक्ट में खाली ये लिख दिया गया कि कंपनी को अगले 20 साल तक ये की यही पावर है जो उनको दी थी, प्रशासन करना है, शासन करना है, व्यापार करना है। और ये बंबई और मद्रास की जो प्रेसिडेंसी आपके अंदर में, आ, अंदर में है, ये आपके अंडर में रहेंगी। और पावर बढ़ा दी आपकी कि भाई आप और भी काम ऐसा करवा सकते हो। मतलब पूरा पूरा जो काम था वो गवर्नर जनरल के पास रहता था, इन गवर्नरों के पास नहीं था। तो यही किया, इसके अनुसार बंबई और चेन्नई की सरकारों पर गवर्नर जनरल का नियंत्रण और बढ़ा दिया गया, 20 सालों के लिए बढ़ा दिया गया और और मजबूत कर दिया गया। जिससे क्या होगा, जिससे ये अपना पर्सनल काम नहीं कर सकते। नेक्स्ट एक्ट आया चार्टर एक्ट 1813 में, 1813 में, हर 20 साल में आ रहा ना, 1813 में आया। भाई सत्रह सौ तिरानवे में बोला कि अब 20 साल तक फिर कर सकते हैं, 20 साल कंप्लीट हुए 1813, वापस से ब्रिटेन ब्रिटेन संसद ने ये पारित कर दिया और भेज दिया। इसमें क्या बोला कि यार बहुत ज्यादा भार हो रहा, बोझ बढ़ रहा है, किसका? कंपनी जो है वो बोझिल हो रही है, ज्यादा मुनाफा व्यापार में मिल नहीं रहा है, तो क्या करें, बोझ कम कर दें, प्रशासन तो कर ही रही है, एक काम कर दे, व्यापार से आपको मुफ्ती, अब जो व्यापार का काम केवल आप करते थे वो उसको हम लोग बोलते हैं ना एकाधिकार, समाप्त, खत्म। अब आपका एकाधिकार खत्म, दूसरे कोई भी व्यक्ति आकर के काम कर लेगा, आप अपना ध्यान प्रशासन में लगाओ। कंपनी का व्यापार का एकाधिकार खत्म कर दिया, लेकिन एक चीज को छोड़ करके जो हमें बहुत पसंद है वो है चाय। तो कंपनी का एक एकाधिकार को छोड़कर, यानी चाय का एकाधिकार को छोड़ करके कंपनी का सर एक हर एक व्यापार पर एकाधिकार खत्म कर दिया। चाय के साथ चाइना से जो व्यापार होता था वो भी कंपनी ही कर रही थी, तो कंपनी के हाथ में बहुत पावर थी, पावर थोड़ा कम की गई कि अब दूसरे ब्रिटेन के कोई व्यापारी आएंगे, प्राइवेट व्यापारी, वो काम करेंगे, आपका बोझ खत्म, आपका सारा ध्यान कहाँ होना चाहिए, प्रशासन में। तो इस एक्ट से चाय के व्यापार को छोड़ के कंपनी का व्यापारिक एकाधिकार, केवल कंपनी ही व्यापार करेगी इंग्लैंड से, ये एकाधिकार होता है, और कंपनी के साथ साथ और दूसरे लोग भी व्यापार करेंगे इंग्लैंड से, तो वो एकाधिकार की समाप्ति हुई। तो अब ब्रिटिश निवासी को भारत में व्यापार करने की अनुमति, स्वतंत्रता मिली। भारत में शिक्षा के प्रसार पर व्यय हेतु पहली बार एक लाख रुपए खर्च किए अंग्रेजों ने। देखो कितने बड़े दयालु लोग हैं, एक लाख रुपए खर्च कर रहे हैं पूरे भारत की शिक्षा पर। और भारत में ईसाई मिशनरीज को भारत में ईसाई धर्म के प्रचार के लिए लाया गया। और शुरुआत में जो खर्च किया था ना शिक्षा के लिए, ये अंग्रेजी शिक्षा कौन दे रहे थे? ईसाई मिशनरी दे रहे थे। और भारत में ईसाई धर्म का प्रचार शुरू किया गया शुरुआत में, और ये धार्मिक प्रचार था पूरी तरह का। नेक्स्ट आता है चार्टर एक्ट 1833। वो जो बोझ कम किया था ना, किसका? कंपनी का। क्या बोझ कम किया था? बोझ ये कम किया था कि कंपनी का व्यापार का जो काम कंपनी कर रही है वो चलो एकाधिकार खत्म कर दिया, चाय को छोड़ के, चाय बच गई थी, अरे बोला चाय को भी खत्म करो, ये ज्यादा कुछ फायदा दे, दे नहीं रही है, तो कंपनी का पूरी तरह से एकाधिकार खत्म कर दिया। अब वो चाय और चाइना के साथ जो होता था वो व्यापार का एकाधिकार भी कंपनी का खत्म कर दिया। अब दूसरे कोई भी ब्रिटेन से आकर के चाइना में भी व्यापार कर सकता है, भारत में चाय वाय का व्यापार भी कर सकता है। तो पूरी तरह से कंपनी अब केवल किस बात पर ध्यान देने लगी? प्रशासन पर। आप संपूर्णतः प्रशासन पर ध्यान देंगी, व्यापार को तो नॉर्मली कर लीजिएगा, व्यापार को वो बहुत ज़्यादा इशू नहीं है, वो आपको करना नहीं है, वो आप चाहे तो कर सकते हैं, अदरवाइज दूसरे लोग हैं। इस एक्ट से चाय के व्यापार पर भी कंपनी का एकाधिकार समाप्त कर दिया और ईस्ट इंडिया कंपनी के पास भारत में अंग्रेजी राज्य प्रशासन चलाने का ही कार्य रह गया। तो केवल उनके पास प्रशासनिक अधिकार रह गया, क्योंकि व्यापारिक एकाधिकार समाप्त कर दिया गया। गवर्नर जनरल को अपनी परिषद की सलाह से कानून बनाने का अधिकार मिला। गवर्नर जनरल को बोला कि आप कानून बनाने का अधिकार कर सकते हैं, लेकिन एक गवर्नर जनरल को इतना पावर क्यों दिया? क्योंकि गवर्नर जनरल पहले क्या नाम था? पहले बंगाल का गवर्नर जनरल होता था वो गवर्नर जनरल, जो कि उन्नीस सौ सत्रह सौ तिहत्तर में जनरल, क्षमा करें मैं सही लिख देता हूं इसको, गवर्नर जनरल, ये हो गया आपका।
ये बंगाल का था, लेकिन सत 1833 में इसका नाम क्या कर दिया भाई, अब ये होगा भारत का, भारत का गवर्नर जनरल। पहले बंगाल का गवर्नर जनरल था और 1833 तक तो मराठा मैसूर बड़े बड़े जितने भी राजा महाराजा से रियासत थी सारी अंडर में आ गई थी अंग्रेजों के। तो पहले जो अंग्रेज केवल मद्रास, बंबई और, और बंगाल तीन जगह पर ही काम करती, अब पूरे देश में इनका झंडा चलता था, पूरे देश में सिक्का चलता था। तो भारत का गवर्नर जनरल बनाया गया और वो व्यक्ति था जो पहली बार बना, उसका नाम क्या था? Lord William Bentinck. Lord William Bentinck साहब जो थे ये भारत के गवर्नर जनरल बने, पहले governor general. East India company के पास भारत के पास के लिए केवल अब प्रशासन का अधिकार था, लेकिन ये पूरा काम किया गया। इसी बीच 1833 में एक काम करने की कोशिश तो की थी, बहुत अच्छा काम हुआ इसमें। ये गवर्नर जनरल बड़ा कमाल का था लॉर्ड विलियम बेंटिंक, क्योंकि सती प्रथा को अंत इसी ने किया था। अगर आपसे कोई पूछे कि सती प्रथा का अंत करने वाला कौन था वो गवर्नर जनरल, तो वो था भारत का पहला गवर्नर जनरल जिसका नाम था लॉर्ड विलियम बेंटिक। आइए बात करते हैं चार्टर एक्ट अठारह की, जो आखिरी चार्टर था। कौन सा चार्टर था? आखिरी क्यों बोला गया? क्योंकि इस चार्टर में 20 साल आगे का परमिशन नहीं था। अगले 20 साल में क्या करेगी कंपनी, इसका परमिशन यहां नहीं लिखा हुआ था। इससे पहले हर एक चार्टर में 20-20 साल का जो पावर था वो दिया गया था। इस एक्ट से गवर्नर जनरल की परिषद में छह सदस्य और बढ़ा दिए गए जो ब्रिटिश संसद से मनोनीत थे। अब गवर्नर की परिषद जो थी वो छोटी पड़ रही थी क्योंकि देश बढ़ रहा था, मतलब कब्जा बढ़ रहा था, तो छह और लोगों को यहां पर अपॉइंट किया गया था। ठीक है, कर लिया। कंपनी ने सरकार की सेवा के उच्च पद पर नियुक्ति हेतु सिविल सर्विसेज की परीक्षा का आयोजित किया जाने लगा। ये लॉर्ड डलहौजी का कार्यकाल था दोस्तों, ये लॉर्ड डलहौजी का कार्यकाल में हुआ था सभी। इस समय देश में रेलवे भी चल रही थी, अठारह सौ तिरपन की बात है। तो अप्रैल अठारह सौ तिरपन में पहली बार रेलवे भी लाया था डलहौजी साहब, डाक सेवा भी लाया था। ये सिविल सर्विसेज ऑलरेडी कॉर्नवालिस ला चुका था, लेकिन अब प्रतियोगी परीक्षाओं से कलेक्टर की यहाँ पर अपॉइंटमेंट होगी। पहले भी कलेक्टर थे लेकिन वो सीधे आते थे, अब कलेक्टर नियुक्ति से आने शुरू होंगे। तो ये काम अठारह सौ तिरपन के एक्ट में किया गया, जो कि बहुत ही सही और बहुत ही अच्छा कानून था। तो यहाँ तक हमने समझे सारे के सारे चार्टर एक्ट। कौन सा चार्टर एक्ट? 1773 से लेकर के अठारह सौ तिरपन तक के चार्टर एक्ट की बात की। दोस्तों अब लोग बात करने वाले हैं कंपनी के शासन के तीन मुख्य आधार स्तंभ की, three pillars of company. Company किन तीन पिलर पर चलती थी, कौन सी तीन चीजें कंपनी के लिए बहुत महत्वपूर्ण थी?
राजस्व कंपनी के लिए बहुत ज़रूरी था, कानून व्यवस्था ये कंपनी के लिए बहुत ज़रूरी था, और तीसरा था कंपनी जिस पर बहुत ज़्यादा विश्वास करती थी वो था न्याय। तो राजस्व, कानून व्यवस्था और न्याय, ये तीन आधार स्तंभ थे और इन तीन आधार स्तंभों को मेंटेन करने के लिए, इनको कंट्रोल करने के लिए तीन अलग-अलग अधिकारियों की नियुक्ति होती थी, जैसे सिविल सर्वेंट, नागरिक सेवा, सेना और पुलिस की व्यवस्था और न्याय व्यवस्था, ये सब काम हो रहा था क्योंकि उनको तीनों चीज़ पसंद थी। इसीलिए उनने क्या किया, हर जिले में राजस्व वसूली के लिए एक कलेक्टर बनाया और कानून और व्यवस्था को बनाए रखने के लिए पुलिस सुपरिटेंडेंट ऑफिसर की नियुक्ति की गई। न्याय व्यवस्था को बनाने के बनाए रखने के लिए उन्होंने जज साहब को बनाया, तो एक एक जज बनाए गए हर जगह पर, यहाँ पर न्याय व्यवस्था की गई। तो ये पूरे तीन थ्री पिलर्स ऑफ जो है उनकी व्यवस्था के तीन पिलर्स थे। और ब्रिटिश भारत में इन पदों पर भारतीयों की नियुक्ति शुरुआत में नहीं हो सकती थी, भारतीयों को बैन किया गया था। और 1774 में पहली बार सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की, जिसके जो चीफ जस्टिस थे सर एलिजा एम्पे थे, कलकत्ता में हुई थी ये, ये ध्यान रखना आप। न्याय किए जाने पर बल दिया गया, उन्होंने बोला कि न्याय ही सर्वोपरि है, न्याय बहुत जरूरी है, लेकिन इस न्याय के साथ ही उन्होंने तुरंत अन्याय भी क्यों किया, क्योंकि यूरोपीय और भारतीयों के लिए समान कानून भारत में नहीं थे, उनके लिए न्यायाधीश भी, जज भी अलग-अलग होते थे। जो खुद न्याय की बात कर रहे हैं वो भारतीय और यूरोपीय में भेदभाव करके अन्याय की बात भी कर देते हैं, तो ये अन्याय काफ़ी हुआ। लेकिन फिर भी भारत इन सभी चीज़ों को सहता चला गया और अंत में भारत ने आज़ादी हासिल की 1947 में। अब बात करते हैं उच्च प्रशासनिक अधिकारियों के प्रशिक्षण की। ये जो बड़े-बड़े अधिकारी होते थे, जिनकी बात करें हम लोग, आईएएस अधिकारी की बात कर रहे थे, सिविल सर्वेंट की बात कर रहे थे, इन लोगों की जो प्रशिक्षण होता था उससे संबंधित कुछ तथ्य पढ़ लेते हैं, कैसे वो उनको प्रशिक्षित करते थे। तो एक तो कॉलेज बनाया था इन लोगों ने 1801 में कलकत्ता में, उसका नाम था फोर्ट विलियम कॉलेज। एग्जाम भले इंग्लैंड में होती होगी, इंग्लैंड एग्जाम तो शुरुआत में इंग्लैंड में हुई थी, लेकिन जो इनकी जो ट्रेनिंग होती थी वो यहाँ होती थी फोर्ट विलियम कॉलेज में, और ये कॉलेज उसी के लिए था, 1801 में बनाया था। सन अठारह में इन्होंने नागरिक भर्ती सेवा शुरू की थी कि अब एग्जाम लेंगे, प्रतियोगी परीक्षाएं लेंगे, और ये प्रतियोगी परीक्षा भारत में होती ही नहीं थी, शुरुआत में इंग्लैंड में ही इसको करवाया गया था। भाषा अंग्रेजी थी, क्योंकि अंग्रेजी को प्रमोट करना चाहते थे और भारतीयों को इसमें लाने से, इन्वॉल्व करने से मना कर रहे थे। शुरुआत में इस प्रतियोगी परीक्षा में प्रवेश की जो उम्र थी वो 23 साल थी, लेकिन जब भारतीय इसमें इन्वॉल्व होना शुरू हुए, जब भारतीयों का आना शुरू हुआ तो भारतीयों को इसमें न आए, आ पाए भारतीय, इसके लिए अठारह में इसकी उम्र जो है वो 21 साल कर दी। 21 साल के बाद आप वहाँ की यूपीएससी की एग्जाम नहीं दे सकते थे। अब तो यूपीएससी के लिए काफ़ी एज है।
1876 में 21 साल से घटा के और 19 साल कर दिया कि 19 साल मैक्सिमम एज है, अगर 19 साल से ज्यादा की उम्र है आपकी एक दिन भी तो आप सिविल सर्वेंट नहीं बन सकते। ये सब क्यों? क्योंकि भारतीयों को वहां जाने से रोकना था। उनको पता था कि 19 साल में हमारे इंग्लिश वाले तो कर लेंगे, लेकिन भारतीय लोग नहीं कर पाएंगे। लेकिन भारतीय इसमें भी कमाल थे। हमारे देश के पहले आईसीएस ऑफिसर थे सर रविंद्रनाथ टैगोर साहब के भाई थे वो, उनका नाम था सत्येंद्रनाथ टैगोर साहब। तो परीक्षा का माध्यम जो था वो अंग्रेजी था, लेकिन भारतीय जो है वो दुनिया में सबसे अच्छे अंग्रेजी बोल लेते हैं इत्तेफाक से हम लोग, वो भी हुनर हमारे पास में है। शिक्षा और सामाजिक सुधार क्या किया था अंग्रेजों ने, जरा इसकी बात भी कर लेते हैं। अंग्रेजों ने सन 1781 में भारतीयों के लिए शिक्षा के लिए कोलकाता में एक मदरसा खोला। उन्होंने सत्रह सौ बानवे में बनारस में एक विश्वविद्यालय खोला, संस्कृत कॉलेज की स्थापना की, आज भी है वो। और विलियम जोन्स नाम के व्यक्ति ने एक सोसाइटी बनाई थी जिसका नाम था एशियाटिक सोसाइटी। ये भी आप कर सकते हैं, ये संस्था थी। तो ये विलियम जोन्स का नाम यहाँ पे आता है। और महान समाज सुधारक राजा राम मोहन राय ने भारतीय समाज में काफी बदलाव किए। ये राजा राम मोहन राय वही व्यक्ति हैं जिन्होंने भारत में सती प्रथा के अंत पर जोर दिया, जिन्होंने भारत पे विधवा विवाह पर जो है पुनर्विवाह पर जोर दिया। तो राजा राम महा मोहन राय ने कैसे ये बदलाव कराए और किस चीज को वो सपोर्ट करते थे और कैसे सब कुछ हुआ, इसको भी हम लोग समझते हैं अभी कि राजा राम मोहन राय क्यों ऐसा कर चाहते थे कि सती प्रथा का अंत हो जाए। राजा राम मोहन राय हमेशा बोलते थे कि अगर आपको भारत को आगे बढ़ाना है तो ये विज्ञान और तकनीकी ज्ञान जरूरी है और जिसके लिए अंग्रेजी सीखना बहुत जरूरी है। इसलिए वो अंग्रेजी सरकार को पत्र भी लिखते थे कि भारत में अंग्रेजी शिक्षा को लागू किया जाए। उन्होंने लॉर्ड विलियम बेंटिक की सहायता से भारत में अठारह सौ उनतीस में भारत में सती प्रथा का अंत कर दिया था। सती अंत हो गया, ध्यान रखना। और उन्हीं के ये प्रयास थे कि वो लगातार इस बात पर विधवा पुनर्विवाह पर भी जोर दे रहे थे और सती प्रथा पर भी जोर दे रहे थे कि सती प्रथा भी बैन होना चाहिए और दास प्रथा के भी विरोधी थे, तो दास प्रथा भी अंत हो गया, दास प्रथा का भी अंत हो गया। ये हुआ अंग्रेजों के ही प्रयास थे, भारतीय समाज सुधारकों के प्रयासों से अंग्रेजों ने ही ये किया था कि विधवा पुनर्विवाह जो है वो शुरू कर दिया था, विधवा पुनर्विवाह कानून लागू कर दिया था, ये भी किया था। और एक आखिरी याद रखना दोस्तों, अठारह सौ उन्नीस सौ उनतीस का बाल विवाह को प्रतिषेध किया था, उसको भी समाप्त कर दिया था, बाल विवाह को भी। अंग्रेज के चार बड़े बड़े सामाजिक कार्य थे जिसमें राजा राम मोहन राय के हिस्से में दो आते हैं।
सती प्रथा का अंत और दास प्रथा का अंत। हालाँकि विधवा पुनर्विवाह को भी नहीं चाहते थे कि विधवा पुनर्विवाह भी हो, मतलब वो नहीं चाहते थे कि महिला ऐसे ही रहे, तो विधवा पुनर्विवाह के भी वो सपोर्टर थे। तो राजा राम मोहन राय ने काफी अच्छा काम किया। नए ज्ञान विज्ञान और तकनीकी के लिए अंग्रेजी सीखना बहुत जरूरी है, ये राजा राम मोहन राय के विचार थे। उन्होंने अंग्रेजी सरकार को चिट्ठी लिखकर अंग्रेजी शिक्षा की मांग की। फलतः फलतः 1835 में सरकार ने लॉर्ड मैकाले के नेतृत्व में अंग्रेजी माध्यम में से यूरोपीय ढंग से शिक्षा प्रणाली अपनाने की भारत की पहली नीति घोषित की और पहली नीति के चक्कर में अंग्रेजी शिक्षा की मांग धीरे धीरे बढ़ती गई। सबसे पहले उन्होंने बोला कि भाई हायर एजुकेशन तो अंग्रेजी में ही होगी और राजा राम मोहन राय के प्रयास थे जिसकी वजह से भारत में अंग्रेजी शिक्षा जो है वो कहीं ना कहीं आगे बढ़ने लगी। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं अंग्रेजों के आमदनी के बारे में और अंग्रेजों ने अपनी आमदनी बढ़ाने के लिए क्या किया। अभी तक तो हम लोगों ने समाज सुधार की बात कर ली, अब बात करते हैं भूमि सुधार के बारे में कि कैसे अंग्रेजों को लगा कि अब और आमदनी बढ़ाई जाए, राजस्व में वृद्धि की जाए, जिसके लिए अंग्रेजों को एक ही रास्ता दिखा और वो था लैंड रिफॉर्म, भूमि सुधार। तो बात करते हैं वॉरेन हेस्टिंग्स की। ये वॉरेन हेस्टिंग्स साहब का ही एक प्लान था कि कैसे कंपनी की आमदनी को और इंक्रीज किया जाए, क्योंकि कंपनी के पास राजस्व वसूली करने का अधिकार तो था, लेकिन कंपनी राजस्व वसूल कर रही थी कारीगरों से और अन्य मतलब व्यापारियों से राजस्व वसूल कर रही थी। किसान इसमें कम जुड़े हुए थे, तो किसानों से भी जो है माल गुजारी ली जाए। माल गुजारी का मतलब होता है भूमि का कर। तो अभी तक भूमि का कर तो नहीं लिया जा रहा था, लेकिन इनकी वजह से ये भी किया गया क्योंकि कंपनी को आमदनी चाहिए थी। क्योंकि एक बार कंपनी ब्रिटेन सरकार को बोल चुकी थी कि अब आपको वहाँ से सोना वोना भेजने की जरूरत नहीं है, हमारे पास में इतना पैसा है कि हम खुद कर लेंगे। तो अपनी आमदनी को ज्यादा बढ़ाना था तो अंग्रेजों को ये मालगुजारी का सिस्टम लाना था। इसलिए अंग्रेज सरकार ने अपनी आमदनी को बढ़ाने के लिए मालगुजारी यानी भूमि कर वसूल करने के तरीकों पर विचार करने लगी। वॉरेन हेस्टिंग्स ने नियम बनाया कि गाँव की मालगुजारी वसूल करने के लिए किसी न किसी को ठेका दे दिया जाए। हम क्यों भला गाँव में जाएँ और वहाँ से वसूली करें, इससे अच्छा है कि गाँव में किसी को ठेका दे दिया जाए। लेकिन आखिर ये ठेका किसको दिया जाए और कैसे सुधार किया जाए, तो इन्होंने सबसे पहले विचार किया। बहुत सारे अंग्रेज जो अधिकारी थे, जो काफी जानकार थे, उन्होंने बोला देखिए हमें खेती से लाभ तभी हो सकता है जब हम खेती में इन्वेस्ट करेंगे। इसका मतलब सीधी सी बात है, हमें खेती में सुधार करना की जरूरत है। इसीलिए भूमि सुधार के नाम पर इन्होंने बोला कि हमें सबसे पहले तो खेती में सुधार करने की जरूरत है, क्योंकि कंपनी के ज्यादातर अफसरों को यही लगता था कि जमीन में निवेश करना और खेती में सुधार लाना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर आप इन्वेस्ट करोगे तो खेती बहुत अच्छी होगी और बहुत अच्छी होगी तो किसानों से आसानी से आप टैक्स मांग सकते हैं। इस बिहाफ पर कि अपन ने कर्ज किया है, तो इसलिए किसान जो है वो देने से मना भी नहीं करेंगे। यही कारण था कि इन्होंने ये सोचने, ये विचार किया। लेकिन कंपनी ने सोचा कि पहले हम किसानों से कर तो ले लें, उस कर में से कुछ हिस्सा हम लोग लगा देंगे डेवलपमेंट में। उन्होंने बोला ठीक है। सबसे पहले भारत में सन सत्रह सौ तिरानवे में खेती को से जो कर निकलता था, जो भूमि कर था, उसको लेकर के पहली बार भारत में पहला भूमि सुधार एक कानून लाया गया जिसका नाम था स्थायी बंदोबस्त। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने सन सत्रह में स्थायी बंदोबस्त लागू किया। ये थे लॉर्ड कॉर्नवालिस साहब। कॉर्नवालिस साहब पहले व्यक्ति जिनने सोचा, स्थायी का मतलब होता है परमानेंट। तो ये परमानेंट सेटलमेंट कानून था जिसमें कहा गया था कि हर एक गाँव, हर एक एरिया का एक राजा होगा या तालुकेदार जो होते थे उनको जमींदार बना दिया गया कि आप जमींदार का काम करेंगे और आपको ठेका लेना है इतने गांवों की, दस गाँव, पाँच गाँव, पंद्रह गाँव जो भी है, इसके आप जमींदार होंगे और इन गांवों से जो टैक्स है वो आप हमें लेकर दोगे और उसका कुछ हिस्सा आपके पास रहेगा, बाकी हिस्सा हमारे पास रहेगा। तो कहीं ना कहीं जो जो हिस्सा उस जमींदार को मिलता था उसमें से उस जमींदार को खेती में निवेश भी करना था, ऐसा कुछ हिसाब बनाया गया। तो बीच में कौन था? जमींदार था। तो राजा और तालुकेदार को जमींदार की ज़िम्मेदारी सौंपी गई और इस तरह से अंग्रेज़ों ने ये स्थायी बंदोबस्त की स्कीम लॉन्च की पूरे भारत में, जहाँ जहाँ पर अंग्रेज़ों का राज चलता था। लेकिन समस्या ये हुई ना कि इसमें लिखा हुआ था स्थायी बंदोबस्त, मतलब इसके जो रेट फिक्स किया गया है टैक्स का वो स्थायी होगा, उसमें किसी भी प्रकार का कोई बदलाव नहीं किया जाएगा, न भविष्य में इसको बढ़ाया जाएगा, न भविष्य में इसको कम किया जाएगा। आइए समझते हैं क्या है स्थायी बंदोबस्त। बंदोबस्त की शर्तों के हिसाब से राजाओं और तालुकेदारों को जमींदार के रूप में मान्यता प्रदान की गई। ये जमींदार जो शब्द था पहले नहीं हुआ करता था। एक जमींदार जो था, जमींदार जो होते थे वो एक्चुअल में किसान को, उसके पास जिसके पास जमीन होती थी वही जमींदार, लेकिन वसूली वाले लोगों को ये नाम दिया गया। और राजा थे छोटे मोटे या तालुकेदार जो होते थे उस समय के, उनको बोला गया कि आज से आप जमींदार हैं। किसी को पांच, किसी को दस, किसी को पंद्रह, ऐसे अलग अलग गाँव बांट दिए गए कि आपका जिम्मा है कि आप इन गांवों से जितना भी टैक्स निकलता है वो सारा का सारा टैक्स निकाल करके हमें दे, उसका कुछ हिस्सा हम आपको, कुछ हिस्सा ने बोला था कि इतना हिस्सा हम आपको देंगे, जमींदार को मिलेगा, और जितना हिस्सा जमींदार को मिलेगा उसमें से जमींदार क्या करेगा, खेती में इन्वेस्ट भी करेगा। मतलब अंग्रेजों ने इन्वेस्ट इन्वेस्ट करने का कोई कोई भी प्लान नहीं बनाया था। अब हुआ है कि इसकी कमी क्या रह गई थी, उन्हें किसान को से लगान वसूलने और कंपनी को राजस्व चुकाने का जिम्मा सौंपा गया। राशि स्थायी रूप से तय कर दी गई और भविष्य में कभी भी इसमें इजाफा नहीं किया जाना था। यही सबसे बड़ी कमी थी। मान लो किसी साल, किसी साल मान लो बहुत ज्यादा ड्रॉट, सूखा हो गया, प्रकृति भाई मेहरबान नहीं होती है, कई बार होता है ना प्रकृति आपके साथ नहीं है, कई बार सारा काम अच्छे से हो गया, फसल कटने को तैयार हो गई, फसल भी काट के आप बस वो बीज आपका फसल काट के पूरी कंप्लीट रखी हुई खेत में और अचानक से पानी गिर जाए तो सारी फसल बर्बाद हो जाती है। अक्सर बहुत सारे किसानों को ये समस्या का सामना करना पड़ता है। तो प्रकृति हमेशा आपके साथ हो, मेहरबान हो, ये जरूरी नहीं। और ऐसे में किसानों के ऊपर लगान तो बराबर लगना है, क्योंकि लगान स्थायी था, स्थायी बंदोबस्त उसका नाम रखा गया। ऐसे में यह कानून बहुत अच्छा सफल नहीं हुआ, इससे इससे किसानों को तो समस्या हुई हुई। अब क्या हुआ था, जो किसान अपना लगान नहीं दे सकता था, जमींदार उसकी जमीन हड़पने लगा।
दोस्तों, यही कारण था कि आज़ादी के बाद बहुत सारे लोगों के पास में ज़मीन नहीं थी और आज़ादी के बाद बहुत सारे लोग ऐसे भी थे जिनके पास एक्स्ट्रा बहुत ज़्यादा ज़मीन थी। ये क्यों हो गई थी? ये ज़मीन का असंतुलन क्यों था? ये अंग्रेज़ों के लैंड रिफॉर्म की वजह से हुआ था। अंग्रेज़ों द्वारा लाए गए इन भूमि सुधार कानूनों की वजह से आज़ादी के बाद किसानों में ये जो असमानता थी खेती को लेकर के, ये हमें समझ में आई। अब जब स्थायी बंदोबस्त सफल नहीं हो पाया, उसकी बहुत सारी कमियाँ आई थी, क्योंकि राजा भी जो जमींदार थे वो खुद परेशान थे। कई सारे जमींदारी की तो जमींदारी बिक गई थी। क्यों? क्योंकि वो अंग्रेज़ों को उतना राजस्व नहीं दे पाए जो उन्होंने फिक्स किया था। कुछ लोग जेब से दे दे के अपनी जमींदारी बचा रहे थे। तो बहुत कुछ वाकया हुआ जिसके चलते भारत में एक नई व्यवस्था लानी पड़ी जिसका नाम था महालवारी बंदोबस्त। ये जो महालवारी बंदोबस्त है ये पूरे भारत में तो नहीं लाया गया, लेकिन बंगाल प्रेसिडेंसी के उत्तर पश्चिम इलाकों में जहाँ सबसे ज्यादा किसानों को समस्या हो रही थी, जमींदारों को समस्या हो रही थी इसकी रेट को लेकर के, तो अब ये लेट लाया गया कि महलवाड़ी व्यवस्था लाई गई, क्योंकि उनको लग रहा था कि जमींदार लोग विद्रोह कर रहे हैं, जमींदार लोग हमें प्रॉपर जो हिस्सा मिलना चाहिए वो दे नहीं रहे। तो 19वीं सदी की शुरुआत में अधिकारियों को यकीन हो चुका था कि राजस्व बंदोबस्त में दोबारा बदलाव लाने की जरूरत है। इस राजस्व बंदोबस्त व्यवस्था हम लोग लेकर के आए थे, स्थायी बंदोबस्त, उसमें सुधार की आवश्यकता है और ये सुधार की आवश्यकता का अनुभव जो है ये अंग्रेजों को हो चुका था। इसी वजह से उन्होंने सोचा कि भाई स्थायी बंदोबस्त में तो नहीं कर सकते क्योंकि उसमें तो लिखा हुआ स्थायी है, इसका मतलब ये है कि दूसरा कुछ सुधार करना पड़ेगा। सुधार उन्होंने क्या किया, उनने एक नई व्यवस्था लाई जिसका नाम था महलवारी व्यवस्था। इस महलवारी व्यवस्था में महल का मतलब होता है गाँव या गाँव का समूह। उनने बोला कि अब जमींदार जो है वो हमें टैक्स नहीं देगा, जमींदार का काम नहीं है टैक्स वसूलना, एक गाँव का काम होगा। हर एक गाँव के हिसाब से अलग अलग गाँव का टैक्स फिक्स किया गया और उस गाँव का जो मुखिया होगा वही उस गाँव का टैक्स चुकाने के लिए जिम्मेदार होगा। पहले जमींदार के हाथ में चार पांच दस गाँव होते थे, लेकिन अब एक एक गाँव या गाँव के समूह को ही रिस्पॉन्सिबल बना दिया गया, जिम्मेदार बना दिया गया। किसको देने के लिए? राजस्व को देने के लिए। आइए समझते हैं इसको। तो महलवारी बंदोबस्त में महल शब्द का मतलब होता है, ब्रिटिश राजस्व दस्तावेजों में महल एक राजस्व की इकाई होती है। यह एक गाँव या गांवों का एक समूह होती है। तो गाँव या गांवों के एक समूह को ही महल कहा जाता है और इसी को हम लोग बोलते हैं महलवारी बंदोबस्त। बंगाल प्रेसिडेंसी के उत्तर पश्चिम प्रांतों में होल्ट मैकेंजी नामक अंग्रेज ने यह नई व्यवस्था तैयार की जिसे 1822 ईस्वी में लागू किया गया था। ध्यान रखना है, यह सन 1822 ईस्वी में लागू की गई थी और होल्ट मैकेंजी नाम के अंग्रेज ने इसको लागू किया था, इसको इन्वेंट किया था। और यकीन मानिए दोस्तों, ये पूरे भारत में नहीं बल्कि केवल बंगाल के उत्तर पश्चिम इलाकों में लागू हुआ करती थी, लागू किया गया इसको। ये स्थायी बंदोबस्त की जगह लाई गई थी शुरुआत में।
गाँव के एक एक खेत के अनुसार अनुमानित राजस्व को जोड़कर हर गाँव या गाँव के समूह का राजस्व फिक्स किया गया और वसूल होने वाले राजस्व का हिसाब लगाया गया कि एक गाँव से भाई इतना लाख रुपए लेंगे या इतने हज़ार रुपए लेंगे और इस रा, राजस्व को स्थायी रूप से तय नहीं किया गया। जो स्थायी बंदोबस्त की कहानी थी ना कि स्थायी बंदोबस्त में कॉर्नवालिस ने बोल दिया कि भाई स्थायी होगा मतलब स्थायी होगा, चेंजेस नहीं होगा। लेकिन यहाँ इन्होंने बोला कि अब चेंजेस किया जा सकता है, हम लोग परिस्थितियों के आधार पर राजस्व में बदलाव कर सकते हैं, बढ़ा भी सकते हैं तो कम भी कर सकते हैं। तो समय समय पर इसमें संशोधन की गुंजाइशें रखी गई और राजस्व कंपनी को अदा करने का जिम्मा जो होता था जमींदार की बजाय गाँव के मुखिया को या पूरे गाँव, अब पूरे गाँव तो नहीं दे सकता, गाँव के लोग किसी एक व्यक्ति को सौंपेंगे और वही एक व्यक्ति क्या कहलाएगा, मुखिया होता था। अलग से कोई विशेष पद तो नहीं था, लेकिन ऐसा समझ लो कि आज का जो सरपंच होता है, ग्राम प्रधान होता है, यूपी में ग्राम प्रधान बोला जाता है, तो उत्तर प्रदेश का ग्राम प्रधान बोल दो या मध्य प्रदेश या अन्य इलाकों में सरपंच कहा जाता है, ये सरपंच साहब ही जो है वो मुखिया होते थे। इस व्यवस्था को ही महालवाड़ी बंदोबस्त के नाम से जाना गया, यही कहलाती थी क्या, महालवाड़ी बंदोबस्त। अब महालवाड़ी बंदोबस्त तो उत्तर पश्चिमी प्रांत में थी, पश्चिम बंगाल के, बंगाल प्रेसिडेंसी के, लेकिन दक्षिण भारत में अभी भी स्थायी बंदोबस्त लागू था जो बहुत नुकसान दे रहा था। इसलिए दक्षिण भारत में थॉमस मुनरो नाम के एक व्यक्ति थे, जिन्होंने रीड और मुनरो दो व्यक्ति थे, लेकिन थॉमस मुनरो का नाम आता है। मुनरो साहब ने एक नई व्यवस्था लॉन्च की कि हम लोग ये स्थायी बंदोबस्त की जगह नई व्यवस्था ला सकते हैं। उस नई व्यवस्था का नाम था रैयतवारी। क्या नाम था उसका? रैयतवारी व्यवस्था, रैयतवारी व्यवस्था। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो मुनरो साहब थे ये लेकर के आए थे, इसलिए इस रैयतवारी का एक और नाम क्या रखा गया, मुनरो व्यवस्था। तो मुनरो व्यवस्था हो या रैयतवारी व्यवस्था हो, एक ही बात है। और इन्होंने क्या किया, ब्रिटिश नियंत्रण वाले दक्षिण भारतीय इलाकों में स्थायी बंदोबस्त की तरह, जो दक्षिण भारत में ब्रिटिश के नियंत्रण में थे, ऐसा कह दो कि भाई उस समय पूरा मैसूर इसके अंडर में था, मद्रास वाला प्रांत अंडर में था, तो जो भी प्रांत इनके अंडर में था, तो ब्रिटिश नियंत्रण वाले दक्षिण भारतीय इलाकों में स्थायी बंदोबस्त की जगह नई व्यवस्था अपनाने का प्रयास किया गया। नई व्यवस्था अपनाई गई कहां पर? वो दक्षिण भारतीय इलाके जो अंग्रेजों के अंडर में थे, उसे रैयतवार या रैयतवारी कहा जाता था। तो रैयतवारी व्यवस्था का नाम दिया गया। रैयत का मतलब होता है दोस्तों किसान। जहाँ स्थायी बंदोबस्त में जमींदार अंग्रेजों को राजस्व दे रहा था, जहाँ महलबाड़ी बंदोबस्त में ग्राम प्रधान सीधे अंग्रेज को राजस्व दे रहा था, वहीं रैयतवारी बंदोबस्त में जो पैसे, जो अमाउंट था, वो जो राजस्व था, वो सीधा किसानों से लिया जाएगा। तो थॉमस मुनरो ने इस व्यवस्था को विकसित किया और धीरे-धीरे पूरे दक्षिण भारत में यह व्यवस्था लागू कर दी गई। तो दक्षिण भारत में जो व्यवस्था चलती थी भूमि सुधार की, उसका नाम था रैयतवारी व्यवस्था। रीड और मुनरो को लगता था कि तर्क यह था कि उन्हें सीधे किसानों यानी रैयतों से ही बंदोबस्त करना चाहिए जो पीढ़ियों से अपनी जमीन पर खेती कर रहे हैं, ताकि किसानों से आसानी से जमीन छीन सकते हैं।
अब कोई जमींदार बीच में नहीं होगा, सीधा कोई अंग्रेज अधिकारी होगा जो उनसे सीधा गाँव से एक एक अधिकारी से वसूल कर लेगा। तो कहीं ना कहीं ये सिस्टम व्यवस्थित बनाएगा। दोस्तों, आपको आजकल ऐसा समझ सकते हैं, आप एक कानून गो समझ लो, या मैं कहूँ तो पटवारी एक शब्द आता है, पटवारी जो होता है एक किसी गाँव में सभी ज़मीन का लेखा जोखा रखता है, एक उस तरह का पद बनाया गया कि ये पूरे गाँव से वसूल करके अंग्रेज़ों का अधिकारी होगा जो काम करेगा। तो मुंडरों का मानना था, वो बड़ा अच्छा उनका विचार था कि अंग्रेज़ों को एक पिता की भांति किसानों की रक्षा करना चाहिए, संरक्षण करना चाहिए, जो कि अंग्रेज़ों ने कभी भी नहीं किया। वो चाहते तो सिंचाई की व्यवस्था कर देते, वो चाहे, चाहते तो अच्छे बीजों की व्यवस्था कर देते, लेकिन उन्होंने कुछ नहीं किया। इस प्रकार आज का जो हमारा ये चैप्टर था और इसका हमने पूरा कंप्लीट चैप्टर रिवीजन कर दिया है। हमने इस चैप्टर के दौरान बहुत सारी बातें सीखी दोस्तों। ये हमारा जो चैप्टर था, भारत में कंपनी राज्य का प्रभाव, हमने यहाँ पर सन 1773 से लेकर के अठारह तक की, अठारह तक की जितने भी चार्टर एक्ट आए और अंग्रेज़ों ने भारत में जो जो सामाजिक बदलाव, शैक्षणिक बदलाव करने की कोशिश की, उन कोशिशों को भी हमने यहाँ पर पढ़ा है, समझा है। और भूमि सुधार से संबंधित तीन प्रमुख कानूनों की चर्चा भी आज के इस कंप्लीट चैप्टर रिवीजन में हमने कर दी है। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। दोस्तों, यूपी बोर्ड के क्लास एट का इतिहास विषय बड़ा इंटरेस्टिंग है, इसे आप देखना चाहे तो हमारे चैनल Magnet Brains Hindi जो यूट्यूब पर अवेलेबल है आप देख सकते हैं। आप चाहे तो हमारे इन्हीं वीडियो को हमारी वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर भी देख सकते हैं। दोनों जगह पर आपको सारी की सारी चीज़ें बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी। दोस्तों, मैग्नेट ब्रेन्स कभी भी आपको दो, तीन या चार वीडियो दिखाने के बाद कभी भी आपसे ये नहीं कहेगा कि आपको सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा या कोई पेड कोर्स खरीदना पड़ेगा। कभी भी मैग्नेट ब्रेन्स आपको कूपन कोड जैसी स्कीम जारी नहीं करता। मैग्नेट ब्रेन्स हमेशा आपको सारे के सारे वीडियो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करता है। हमारी टीम आपको बहुत सारे कोर्सेज अवेलेबल करवाती है, जिसमें आप देख सकते हैं CBSE English medium, Hindi medium दोनों माध्यम में, और इंग्लिश मीडियम में किंडर गार्डन से लेकर कक्षा ट्वेल्थ तक आपको पूरा एनसीईआरटी बेस मिलेगा। हिंदी मीडियम में आपको कक्षा सातवीं से बारहवीं तक का सारा डेटा मिल जाएगा, आप सब चीज़ें पढ़ सकते हैं। एनटीएससी, ओलंपियाड जैसी परीक्षाओं की तैयारी मैग्नेट ब्रेन्स बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट करवाता है। और इसके अलावा C U E T, I I T, JEE, NEET जैसी परीक्षाओं की तैयारी भी मैग्नेट ब्रेन्स से आप बिल्कुल फ्री में कर सकते हैं। और रही बात UP board, Bihar board, spoken English, bank insurance, RRB, SSC, UPSC, JEB और केप की तैयारी की, तो आप ये भी तैयारी बिल्कुल मैग्नेट ब्रेन्स के इस प्लेटफॉर्म से फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हैं। दोस्तों, आपको जितना पढ़ना उतना पढ़ सकते हैं, आप अपने दोस्तों को भी बता सकते हैं। अगर आपको हमारे वीडियो बहुत अच्छे लग रहे हैं तो कृपया कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताएँ। साथ ही साथ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, thank you very much.